आज हम बनाएँगे मटर पनीर की सब्ज़ी। रेस्टोरेंट ढाबों में जो आप सब्ज़ी खाते हैं, उससे भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका श्याम रसोई में। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं मटर पनीर की सब्ज़ी। मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में दो चम्मच तेल और एक टेबलस्पून बटर लेंगे। बटर के साथ तेल लेने से बटर जलता नहीं है। अब मैं यहाँ 250 ग्राम पनीर ले रही हूँ। पनीर को मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। पनीर हमारा फ्राई हो चुका है, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और पनीर को बाहर निकाल लेंगे। फ्राई किया हुआ पनीर थोड़ा चिढ़ा हो जाता है तो हम क्या करेंगे, पनीर को हल्के गर्म पानी में डाल देंगे। इससे ये सॉफ्ट भी बने रहेंगे और इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अब हम उसी पैन में तीन मीडियम साइज़ के प्याज लेंगे। प्याज को मैंने रफली कट किया है। इन्हें दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। ये देखिए प्याज हमारा हल्का सा फ्राई हो गया है। अब हम यहाँ लगभग एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो से तीन हरी मिर्च और सात से आठ लहसुन की कली डालेंगे। इन्हें भी दो मिनट के लिए प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर दीजिएगा। ये देखिए सभी चीज़ें जब फ्राई हो जाएँगी, तब हम यहाँ लेंगे पाँच मीडियम साइज़ के एकदम लाल टमाटर। इससे ग्रेवी का कलर अच्छा आएगा, इसके लिए एकदम लाल टमाटर यूज़ कीजिएगा। स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए ताकि टमाटर फटाफट से पक जाए। नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसे ढककर लगभग सात आठ मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएँगे। सात आठ मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि टमाटर अच्छे से गल गया है। ये देखिए, अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को ठंडा होने के बाद मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। तो ये देखिए, हमने पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, जिसमें मैं तीन बड़े चम्मच तेल ले रही हूँ। तेल का यूज़ मैंने अच्छे से किया है, आप चाहे तो कम कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच जीरा ऐड किया है, दो छोटा तेज पत्ता, दो से तीन लौंग, एक सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। लो फ्लेम पर कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। अब हम यहाँ एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच से थोड़ा सा कम कश्मीरी लाल मिर्च लिया है, डेढ़ चम्मच के करीब धनिया पाउडर और वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे। हल्दी पाउडर का यूज़ कम कीजिएगा। और अब हम मसालों को लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे केवल कुछ सेकंड के लिए। अब हम ये टमाटर प्याज का पेस्ट डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब हम इसमें लगभग वन फोर्थ कप पानी ऐड कर देंगे। बाउल में जो भी थोड़ा सा पेस्ट लगा हुआ है वो भी हम ले लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और अब हम इस मिक्सचर को तेल सेपरेट होने तक और ये क्वांटिटी में आधा होने तक पका लेंगे। हमें इसे पकाते हुए तीन चार मिनट हुए हैं और ये देखिए इसमें से थोड़ा सा तेल सेपरेट हुआ है, लेकिन हम इसे और पकाएँगे। तो मैं क्या कर रही हूँ, हाई फ्लेम करके इसे कंटिन्यू चलाते हुए पकाऊँगी ताकि प्रोसेसिंग फास्ट हो जाए। तो ये देखिए मैं इसे कंटिन्यू चला रही हूँ और आप देख सकते हैं कि ये क्वांटिटी में पहले से काफ़ी कम हो गया है और इसका कलर भी बहुत अच्छा आ गया है, तेल सेपरेट हो गया है। अगर आप ये स्टेप करेंगे तो सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगी। ये देखिए अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। इस स्टेज पर हम इसमें दो बड़े चम्मच मलाई ऐड करेंगे। मलाई ऐड करने से भी चिकनाहट आएगी, सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। मलाई को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। घर के दूध की मलाई ही यूज़ करनी है। तो ये लीजिए मलाई भी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें एक कप मटर डालेंगे। ये फ्रेश मटर है, लेकिन मैंने इन्हें फ्रीज़र में रख दिया था तो ये हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। आप चाहें तो फ्रोज़न मटर ले सकते हैं या एकदम फ्रेश मटर को उबाल कर भी ले सकते हैं। मटर को अच्छे से मिक्स करेंगे और अब मैंने यहाँ एक कप के करीब पानी डाल दिया है। मिक्स कर लेंगे। अब ये मिक्सचर मुझे गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें लगभग आधा कप पानी और डाल देती हूँ। सब्जी को हम काफ़ी देर तक पकाएँगे, इसके लिए पानी अच्छे से ही डाल दीजिएगा। और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड कर देते हैं। पहले भी हमने नमक ऐड किया था टमाटर वगैरह को पकाते टाइम, तो नमक हिसाब से ऐड कीजिएगा। मिक्स कर लीजिए और अब हम इसे ढककर लो फ्लेम पर तीन चार मिनट के लिए पकाएँगे, क्योंकि मटर हमारे पहले से ही सॉफ्ट हैं। तो ये देखिए हमने तीन से चार मिनट के लिए इसे पका लिया है और बस इस स्टेज पर हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे। पनीर को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। पनीर को हल्के गर्म पानी में डाल देने से ये सॉफ्ट ही बने रहते हैं। और अब हम इसे ढककर लगभग आठ दस मिनट के लिए पकाएँगे। लो फ्लेम पर हमने इसे आठ दस मिनट के लिए पका लिया है और आप देख सकते हैं कि ग्रेवी एकदम गाढ़ी हो गई है, परफेक्ट टेक्सचर आ गया है। अब इस स्टेज पर हम इसमें वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच रोस्टेड कसूरी मेथी जिसे मैंने क्रश करके डाला है और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। बस अब हम इसे एक मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि गरम मसाला कसूरी मेथी की खुशबू आ जाए सब्ज़ी में। सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। आप इसे पूरी पराठा नान के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है।
तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।